Hello everyone, welcome to Kiara success shot. Kiara success shot में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि आपको मेरा थंबनेल दिख रहा होगा, UP triple S C PET exam, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि PET एग्ज़ाम अब होगा यूपी ट्रिपल एस सी के थ्रू, ठीक है। इसके जो भी बहुत सारे पद आप जानते हैं जो कि निकलते हैं, उनको अब अप्लाई करने के लिए आपको PET एग्ज़ाम का पास होना ज़रूरी है। उन सभी पदों पर अगर आप चाहते हैं कि आपका सिलेक्शन हो तो सबसे पहले आपको पास करना होगा PET एग्ज़ाम। PET एग्ज़ाम के विषय में पहले भी बहुत कुछ बताया जा चुका है और मैंने ये भी कहा था आपको कि आपको अगर यूपी ट्रिपल एस सी के थ्रू अगर जॉब पानी है तो आपको PET एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करनी होगी। बात करते हैं कि कब कहा जा रहा है कि PET एग्ज़ाम होगा और उसके बाद से जो भी वैकेंसीज आएंगी वो तभी आ पाएंगी। अब तो आप जैसे आप लोगों ने सुना होगा कि हाल ही में लेखपाल की भर्ती के भी विषय में, लेकिन अभी तक देखिए कोई भी ऐसा नोटिफिकेशन जारी नहीं हो पाया है। और नेक्स्ट ईयर अब आप देख सकते हैं कि नवंबर भी अब आपका लास्ट पे ही चल रहा है, फिर दिसंबर के बाद से फिर आपका नेक्स्ट ईयर यानी कि 2021 भी आ जाएगा। तो मैंने पहले भी कहा था और अभी भी कह रही हूँ कि मोस्टली आपके जो भी आपकी वैकेंसीज आएंगी वो अब नेक्स्ट ईयर ही आ सकती हैं और ये PET एग्ज़ाम के थ्रू भी जो है बहुत सारी भर्तियाँ जो हैं वो करवाई जाएंगी। तो आपको अपनी तैयारी शुरू कर देनी है। आइए जान लेते हैं कि क्या है न्यूज़। जैसा कि आपको दिख रहा होगा, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की प्रारंभिक परीक्षा अप्रैल में होने के आसार हैं। शासन की ओर से दो चरणों में भर्ती परीक्षाएं आयोजित करने का प्रस्ताव मंजूर किए जाने के बाद से गुरुवार को उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की बैठक में इस व्यवस्था को अमली जामा पहनाने पर चर्चा हुई। यूं तो बैठक में कोई ठोस फैसला नहीं हो सका है, लेकिन बैठक के बाद आयोग के अध्यक्ष प्रवीण कुमार ने संकेत दिए हैं कि पंचायत चुनाव और यूपी बोर्ड परीक्षाओं को देखते हुए समूह घ के पदों पर भर्तियों की प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यानी कि PET का आयोजन अगले साल अप्रैल में किया जा सकता है। ठीक है, अप्रैल में किए जाने की बात कराई जा रही है। यहाँ पे आयोग की बैठक में PET परीक्षा का पाठ्यक्रम तय करने के लिए कमेटी के गठन पर भी चर्चा की गई है। पाठ्यक्रम कमेटी के गठन करने के लिए आयोग के अध्यक्ष को अधिकृत किया गया है। अभ्यर्थियों के लिए एक बारगी पंजीकरण की व्यवस्था को चालू करने पर भी विचार विमर्श हुआ है। आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए 10% आरक्षण की व्यवस्था को शामिल करते हुए विभिन्न विभागों से जल्दी प्रस्ताव हासिल करने पर भी चर्चा हुई है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि अप्रैल में आपका जो है ये PET एग्ज़ाम हो सकता है। तो आप सभी लोग जो है अपने PET एग्ज़ाम की तैयारी भी शुरू कर दें, because जब तक अभी कोई वैकेंसी इधर नहीं आ रही है तब तक जो है आप अपना PET एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते रहें। जो बच्चे स्पेशली यूपी ट्रिपल एस सी का एग्ज़ाम देते हैं, साथ में जो बच्चे यूपी ट्रिपल एस सी आपका जो जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग बची हुई है वो बच्चे जो हैं टाइपिंग भी करते रहे। साथ में 2019 वाले बच्चे भी जो भी आपके हैं वो भी अपने टाइपिंग पे फोकस करते रहें, क्योंकि आपका भी रिज़ल्ट जो है कभी भी आ सकता है। तो रिज़ल्ट आपका कभी भी आ सकता है, तो आप तो आप जो है अपनी टाइपिंग की प्रैक्टिस करते रहें, टाइपिंग को मत छोड़ें, क्योंकि अचानक से कभी आपका रिज़ल्ट आ जाएगा और फिर आपकी टाइपिंग जो है वो छूटी की छूटी रह जाएगी। तो I hope guys कि आपको वीडियो में जो बातें बताई गई हैं वो समझ में आ गई होंगी। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.